आपके सामने स्क्रीन पर एक थाली दिख रही होगी, जिसमें पूरी मटर पनीर की सब्जी, सलाद, मिल्क शेक, सेब और आइसक्रीम है। इसे देखकर आपको लग रहा होगा कि यह जरूर किसी बड़े होटल का खाना है। एक आम परिवार का बच्चा तो ऐसा खाना खा ही नहीं सकता। लेकिन अब दूसरी तस्वीर देखिए, जिसमें एक बच्चा अपने हाथ में उसी थाली को लिए हुए है और उसके पीछे लिखा है उच्च प्राथमिक विद्यालय मलकापुर क्षेत्र जालौन। यानी दूसरी तस्वीर से यह साफ हो जाता है कि यह खाना किसी बड़े होटल का नहीं, बल्कि उत्तर प्रदेश के जालौन के एक सरकारी स्कूल के मिड-डे मील का खाना है, जिसमें पूरी, मटर पनीर की सब्जी, सलाद, मिल्क शेक, सेब और आइसक्रीम बच्चों को खाने में दिया जा रहा है। इन दोनों फोटो को सोशल मीडिया पर खूब शेयर किया जा रहा है और लोग योगी सरकार की खूब वाहवाही कर रहे हैं। लोग कर रहे हैं, कभी यूपी की गिनती भारत के बीमारू राज्यों में होती थी और आज देखिए यहाँ के बच्चों को सरकारी स्कूल में कितना अच्छा खाना मिल रहा है। यह योगी जी की कृपा से ही संभव हुआ है। क्या सचमुच इतना अच्छा खाना राज्य सरकार के द्वारा दिए जा रहे पैसों से मिल रहा है या इसकी सच्चाई कुछ और है? जब हमने इसकी पड़ताल की तो सारा सच सामने आ गया। क्या है यूपी के इस सरकारी स्कूल के मिड-डे मील की थाली की सच्चाई, हम आपको आगे बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप Janta Junction देख रहे हैं। देश के कई राज्यों में मिड-डे मील में दिए जा रहे खाने के गुणवत्ता को लेकर हमेशा ही सवाल उठता रहता है। कहा जाता है कि मिड-डे मील में दिए जाने वाले खाने का 80% रुपया तो सरकारी स्कूल में पढ़ाने वाले टीचर अपने में ही बांट लेते हैं, बाकी बचे 20% रुपए में जैसे तैसे बच्चों को कुछ भी खाने के लिए दे दिया जाता है। कुछ दिन पहले तो यह भी आरोप सरकारी स्कूल के शिक्षकों पर लग रहा था कि जिस बोरा में अनाज भरकर सरकारी स्कूल में लाया जाता है, जब अनाज खत्म हो जाता है तो शिक्षक उसे भी व्यापारियों को आधे दाम में बेचकर मुनाफा कमा लेते हैं और आपस में बांट लेते हैं। कुछ महीने पहले की ही बात है जब उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाला था। उसी दरमियान सोनभद्र जिले के एक स्कूल के मिड-डे मील का खाना सोशल मीडिया पर खूब वायरल हुआ था, जिसमें सरकारी स्कूल के बच्चे के थाली में खाने के लिए सिर्फ नमक और रोटी दिया गया था। क्योंकि चुनाव का समय था, सरकार की हर तरफ थू-थू हो रही थी, तो आनन फानन में प्रशासन ने स्कूल के पूरे स्टाफ पर ही कार्रवाई कर दी। लेकिन इस बार मामला इसके ठीक उलट है। इस बार उत्तर प्रदेश का सरकारी स्कूल मिड-डे मील में रद्दी खाने को लेकर नहीं बल्कि शानदार खाने को लेकर चर्चे में है। इसमें आप देख सकते हैं कि एक सरकारी स्कूल जिसका नाम उच्च प्राथमिक विद्यालय मलकापुर, जो जालौन क्षेत्र में आता है, उसमें बच्चे को मिड-डे मील में जो खाना दिया जा रहा है, यह खाना देखने में इतना स्वादिष्ट लग रहा है कि किसी भी आदमी के मुंह से पानी टपकने लगे। थाली में पूरी, मटर पनीर की सब्जी, सलाद, मिल्क शेक, सेब और आइसक्रीम दिया गया है। यह बच्चा स्कूल ड्रेस में है और अपने हाथ में खाने की थाली लिए हुआ है। बताया जाता है कि इस स्कूल में रोज तरह तरह के स्वादिष्ट और पौष्टिक खाने बच्चे को दिए जाते हैं, जैसे छोले, रसगुल्ले, मिठाई, खीर, रसमाधुरी और बहुत कुछ। मलकापुर उच्च प्राथमिक विद्यालय में बच्चे को मिड-डे मील में तरह तरह के व्यंजन परोसे जाते हैं। यह फोटो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें लोग लिख रहे हैं, कुछ साल पहले तक जिसे बीमारू राज्य की संज्ञा दी जाती थी, आज उस राज्य के स्कूलों में मिड-डे मील की खाना देखिए। इसमें आगे लिखा हुआ है, हाँ एक और बात, राजधानी दिल्ली में जितने बच्चे पढ़ते हैं लगभग उत्तर प्रदेश में उतने स्कूल हैं। एक दूसरे यूजर ने लिखा कि उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूल के मिड-डे मील का खाना देखिए, अगर दिल्ली के किसी एक स्कूल में ऐसा खाना दिया जाता तो इंटरनेशनल अखबारों में यह सुर्खियां बन जाती। आशुतोष दुबे नाम के एक Twitter यूजर ने योगी आदित्यनाथ की तारीफ करते हुए लिखा, महाराज जी के उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक बात की ही कमी है कि योगी जी नहीं जानते कि काम का प्रचार कैसे किया जाता है। इस तस्वीर को लेकर लोग तरह-तरह के दावे कर रहे हैं। बहुत सारे लोग इसे योगी सरकार की ईमानदारी के प्रतीक के तौर पर इसे दिखा रहे हैं। लेकिन जब इस बारे में हमने सच्चाई की तलाश की, क्या सचमुच इतना अच्छा खाना सरकार द्वारा दिए जा रहे पैसे से, उनके द्वारा दिए जा रहे मदद से मिल रहा है, तो हमें पता चला कि यह दावा बिल्कुल गलत है। जैसा खाना इस थाली में आपको दिख रहा है वैसा खाना इस स्कूल के साप्ताहिक आहार तालिका में कहीं मेंशन ही नहीं है। जो तस्वीरें वायरल हो रही है वह 31 अगस्त की है। इस दिन का खाना यहाँ के ग्राम प्रधान, जो पहले एक पत्रकार रह चुके हैं, उन्होंने अपने प्रयास से बनवाया था। जब भी स्कूल के बच्चों को इस तरह का खाना दिया जाता है, उनके खाने को मॉडिफाई किया जाता है, तो इसमें स्कूल के नहीं बल्कि किसी बाहरी व्यक्ति के संसाधन लगे होते हैं। संसाधन चाहे सरकार का लगा हो या ग्राम प्रधान का, फायदा तो बच्चों का ही हो रहा है। इसलिए हमें इस तरह के सकारात्मक प्रयास करने वालों की तारीफ करनी चाहिए, उनकी सराहना करनी चाहिए। बाकी आप इस खबर पर जो भी राय रखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। बाकी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Janta Junction. कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं मोहित। बहुत बहुत धन्यवाद।